Good morning dear friends, पिछले वीडियो में मैंने आप सभी को अल्फ़ाबेट के बारे में बताया था और अल्फ़ाबेट में मैंने वॉवेल्स, कॉन्सोनेंट के बारे में चर्चा की थी और हमने ये सीखा था कि Letters से वर्ड बनते हैं और वर्ड से सेंटेंसेस। और आज हम लोग वर्ड्स पर विस्तार से चर्चा करेंगे, जानेंगे कि वर्ड्स कितने प्रकार के होते हैं। तो हम सभी जानते हैं कि वर्ड्स को आठ प्रमुख भागों में बांटा गया है, जिसे parts of speech कहते हैं। सबसे पहले हम आठों के नाम जानते हैं। सबसे पहला है Noun, दूसरा Pronoun, तीसरा एडजेक्टिव, चौथा वर्ब, पांचवा एडवर्ब, छठा प्रीपोजिशन, सातवां कंजक्शन और आठवां इंटरजेक्शन। सबसे पहले हम लोग जानते हैं Noun के बारे में। Noun is the name of a person, place और थिंग, अर्थात Noun किसी भी व्यक्ति, वस्तु, जाति, स्थान आदि का नाम होता है। जी हाँ, आपका भी नाम को Noun कह सकते हैं, आप जहाँ रहते हैं। जैसे मैं रांची में रहता हूँ तो रांची भी एक Noun है। हर किसी किसी भी व्यक्ति का नाम, स्थान का नाम या वस्तु का नाम, सभी के नाम को नाउन्स कहा जाता है। अब हम जानते हैं Pronoun के बारे में। Pronoun क्या है? Noun के रिपीटेशन को रोकने के लिए, Noun के पुनरावृत्ति को रोकने के लिए Noun के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें Pronoun कहते हैं। जैसे I, we, you, he, she, it इत्यादि। अब जानते हैं एडजेक्टिव क्या है। एडजेक्टिव Noun या Pronoun की विशेषता बताने वाले शब्द हैं। जी हाँ, Noun और Pronoun के ये विशेषता बताते हैं, चाहे वो गुण हो या दोष हो, और ये हमेशा ये दर्शाते हैं कि इनके बाद कोई ना कोई Noun आएगा, अर्थात एडजेक्टिव के बाद कोई ना कोई Noun आता ही है। चौथे नंबर में है वर्ब। वर्ब अर्थात क्रिया। किसी भी काम को करने या होने की स्थिति को जो द, जो शब्द दर्शाते हैं उन्हें वर्ब कहते हैं। जैसे मैं हंसता हूँ, वह रोता है, आप अंग्रेजी सीखते हैं, तो इसमें सीखना, रोना, हंसना, ये सारे शब्द वर्ब हैं। पांचवा एडवर्ब है। जिस जिस प्रकार एडजेक्टिव किसी Noun या Pronoun का गुण बताता है, उसी प्रकार एडवर्ब किसी एडजेक्टिव या वर्ब का गुण बताता है और यह खुद अपना ही अर्थात किसी दूसरे एडवर्ब का भी गुण या विशेषता बतला सकता है। इसे हम उदाहरण से समझ सकते हैं।
जैसे ही इज़ गुड, यहाँ ही एक Pronoun है, इज़ वर्ब है और गुड एडजेक्टिव है। इसी वाक्य को हम लोग बढ़ाते हुए कहते हैं ही इज़ वेरी गुड, अर्थात वह बहुत अच्छा है। तो यहाँ गुड एक एडजेक्टिव है जिसकी विशेषता बताने के लिए हम लोग एडवर्ब वेरी का प्रयोग किए हैं, अर्थात वेरी यहाँ एक एडवर्ब है। एक दूसरा उदाहरण लेते हैं, जैसे संजय स्पीक्स इंग्लिश। यहाँ संजय एक Noun है, स्पीक वर्ब है। इसी वाक्य को हम लोग आगे बढ़ाते हैं, संजय स्पीक्स इंग्लिश फ्लुएंटली। यहाँ जो फ्लुएंटली शब्द लगा दिए जो कि स्पीक का गुण बता रहा है, तो फ्लुएंटली एक एडवर्ब है। अब हम जानेंगे प्रीपोजिशन के बारे में। प्रीपोजिशन किसी भी सेंटेंस के अर्थ को स्पष्ट करने में बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं। यदि हम संबंधित किसी वाक्य में अगर प्रीपोजिशन का प्रयोग ना करें तो उसका, उस वाक्य का अर्थ स्पष्ट नहीं होता है। जैसे I am living in Ranchi, मैं रांची में रह रहा हूँ। यदि इसी वाक्य को, वाक्य में यदि हम लोग इन को हटा देते हैं, अर्थात हम लोग ये कहते हैं I am living Ranchi, तो इसका अर्थ बिल्कुल यह स्पष्ट रहेगा, कोई भी इस वाक्य के अर्थ को समझ नहीं पाएगा। तो इस प्रकार प्रीपोजिशन जो है in, at, for, before, into, among, इनका प्रयोग करके हम वाक्य के अर्थ को और भी स्पष्ट स्पष्ट करते हैं। सातवां है कंजक्शन, और कंजक्शन का अर्थ है कि दो शब्दों को या दो वाक्यों को जोड़ना। प्रायः यह दो शब्दों को जोड़ता है, जैसे and, but, as well as, as far as. इन शब्दों का प्रयोग हम वाक्यों या शब्दों को जोड़ने के लिए करते हैं। आठवां और अंतिम है इंटरजेक्शन। वैसे शब्दों को इंटरजेक्शन कहते हैं जिनका प्रयोग किसी को पुकारने के लिए किया जाता हो या अनायास ही हमारे मुंह से निकलता है। जैसे किसी कोई अच्छा कार्य करता है तो हम उससे कहते हैं शाबाश, वेल डन, या किसी को दुख पहुंचता है तो हम लोग कहते हैं ओ my God. ये सारे शब्द जो हैं जो अचानक से हमारे मुंह से निकलते हैं अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए, वे सभी इंटरजेक्शन हैं। ये कुछ Noun और Pronoun के उदाहरण हैं।
ये उदाहरण एडजेक्टिव और वर्ब्स के हैं, इन्हें देख के याद कर सकते हैं। और ये उदाहरण एडवर्ब और प्रीपोजिशन के हैं और ये कंजक्शन और इंटरजेक्शन के। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रत्येक वीडियो को लाइक करें और उस पर कमेंट करें। धन्यवाद।